Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दीपक सानन कमेटी की अंतिम रिपोर्ट के बारे में। तो फाइनली जो है वो एक अच्छी न्यूज़ ये है कि आज ये रिपोर्ट जो है वो सीएम ऑफिस में सबमिट हो जाएगी। और मतलब इसका ये है कि कुछ रिकमेंडेशन है इस रिपोर्ट में जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के लिए बहुत ज़रूरी है। वैसे तो कुछ चीज़ें थी जो पहली रिपोर्ट में ही मतलब बता दी गई थी सरकार को, लेकिन उस पर भी सरकार ने फ़िलहाल कोई डिसीज़न नहीं लिया। तो दीपक सानन कमेटी को जो सरकार ने काम दिया था वो अब पूरा हो चुका है और आज रिपोर्ट ये मतलब सीएम ऑफिस में सबमिट हो जाएगी। तो इसके बाद जो फाइनल डिसीज़न होगा वो गवर्नमेंट का होता होगा। क्या होता है कि जब एक कमेटी बनाई जाती है तो वो कमेटी जो होती है कुछ रिकमेंडेशन देती है सरकार को कि यहाँ पे ये चीज़ हो सकती है। उसके बाद जो आखिरी फैसला होता है वो सरकार को लेना होता है। जो पहली रिपोर्ट थी उसमें कमेटी की तरफ से बताया गया था कि हरियाणा या दूसरे जो राज्य हैं वहाँ पे जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है उसके हिसाब से या फिर जो सेंटर लेवल पे एग्ज़ाम होते हैं उस तरह से ऑनलाइन रिक्रूटमेंट करवाई जा सकती है। और जो मेन सेकंड रिपोर्ट में होगा, एक तो जो R N P rule screen हुए हैं और भी कुछ रिकमेंडेशन होगी जो कि बाद में हमें पता चलेगी। फाइनली जो है वो ये काम हो चुका है और अंतिम रिपोर्ट भी आज सबमिट हो जाएगी। और इसके बाद क्या है कि कुछ चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि जो कमेटी की रिकमेंडेशन है उसमें सेट का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। सेट का स्कोर तीन साल के लिए वैलिड होगा। सेट जो होगा वो ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाया जाएगा। साल में दो बार आपको सेट देखने को मिलेगा। और इसमें बहुत सारी और भी चीज़ें हैं। और मतलब हर एक लेवल पे जो एग्ज़ाम होगा तो वो सीबीटी ही होगा। ये जो सेट का एग्ज़ाम है ये स्कूल, कॉलेजेस और कंप्यूटर सेंटर में आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट एजेंसी फाइनल करी जाएगी, फिर चाहे वो सी डैक हो या टी सी एस हो, तो वो फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी। और यहाँ पे जो ग्रेजुएशन के लिए टेट, ये जो सेट का एग्ज़ाम है वो अलग होगा, प्लस टू लेवल के लिए अलग होगा। तो यहाँ पे कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हैं जो कि आपको रिपोर्ट के बाद ही मैं आप बता पाऊँगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं। नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी। और जो सेट का एग्ज़ाम होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, मतलब उसमें ऐसा नहीं होगा कि मेरिट के हिसाब से क्वालिफाइंग नेचर का बोल रहे हैं कि सेट को एग्ज़ाम को फ़िलहाल के लिए रखा जाएगा। और एग्ज़ाम सीबीटी ही होंगे, कंप्यूटर पे ही आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेंगे। ऑल ओवर हिमाचल में सेंटर बनाए जाएंगे। हर एक ये जो एग्ज़ाम आपको देखने को मिलेंगे, चाहे फिर वो सेट का हो या कोई भी सेट के बाद जो आपको अपनी पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम देना होगा। तो ये ये चीज़ें हैं। बाकी रिपोर्ट जैसे ही इसके बारे में और अपडेट निकल के आती है तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगा कि क्या-क्या और सुझाव इस रिपोर्ट में है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।